हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्वेश्चन 101 से शुरू कर रहे हैं आगे, और अपने पास में क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सा इसमें से वीकेस्ट बेस है। तो आपको बता दूं, मैं आपको अपन ने बेस के लिए ऑर्डर जो लिखा था, सबसे पहले अपन जब भी बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर की बात करेंगे, सबसे पहले एलिफेटिक काम में लेंगे, एलिफेटिक एमीन काम में लेंगे, फिर एरोमेटिक एमीन काम में लेंगे, फिर एलिफेटिक एमाइड काम में लेंगे, फिर एरोमेटिक एमाइड काम में लेंगे। पहला पॉइंट ये काम में लेंगे। उसके बाद उससे काम नहीं आता है तो फिर बेसिक स्ट्रेंथ का जो ऑर्डर होगा वो अपने लिए क्या होगा, वो होगा कि सबसे पहले अपन लेंगे car basic strength is proportional to plus I upon minus I, और इससे भी अगर काम नहीं आएगा, मतलब ये स्टेप में काम में लेने होते हैं, ठीक है। मैंने ऐसे ही क्वेश्चन कराया आप सबको तो, और उसके बाद आप स्टेप में ऐसे लिख सकते हो, स्टेप ऑफ बेसिक स्ट्रेंथ, ठीक है, step of basic strength, short notes अपने बनाओ तो उसमें लिख देना, ठीक है, और बेसिक स्ट्रेंथ, ठीक है। हाँ, तो यहाँ लिखोगे आप सबसे आगे प्लस एम वाला, फिर प्लस एच वाला, फिर प्लस आई वाला, फिर न्यूट्रल वाला, फिर माइनस आई वाला, फिर माइनस एच वाला, और सबसे पीछे माइनस एम वाला। ये बेसिक स्ट्रेंथ का स्टेप हो गया। अब आप बोलोगे भैया एसिड, एसिडिक स्ट्रेंथ का भी लिंक लगवा दो, तो एसिडिक स्ट्रेंथ का आप खुद से लिखो। मैंने एक ऑर्डर लिखाया था, याद है कि सबसे पहले यहाँ लिखाया था मैंने एसिडिक स्ट्रेंथ में। अब आप खुद शॉर्ट नोट्स बनाओगे, ठीक है। एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए आप सबसे पहले क्या देखोगे, सबसे पहले देखोगे फॉर्मिक एसिड, याद करो मैंने लिखाया था फॉर्मिक एसिड, फिर बेंजोइक एसिड, वो ऑर्डर लिखो पूरा का पूरा जो लिखा था वो ढूंढ के यहाँ पे पूरा लिखो। फिर सेकंड पॉइंट आएगा यहाँ पे acidic strength is proportional to minus I upon plus I. फिर तीसरा पॉइंट वापस यही आ जाएगा, माइनस एम, फिर माइनस एच, फिर माइनस आई, फिर डॉट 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 सबसे पीछे प्लस एम। तो यही तो है एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए इतना सा और बेसिक स्ट्रेंथ के लिए इतना सा। ओके, चलो क्वेश्चन करते हैं एक पेन चेंज करके, क्योंकि यहाँ पे अपन ने बहुत गंदगी कर दी है, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये एलिफेटिक है। अब एलिफेटिक और एरोमेटिक क्या, क्या होता है आपको मैं सिखा चुका हूँ कैसे निकालते हैं। ये भी एलिफेटिक है, ये एरोमेटिक है और ये एलिफेटिक है। एलिफेटिक एरोमेटिक आपको चेक करने आने चाहिए, क्योंकि एरोमेटिक के लिए साइक्लिक रेजोनेंस चाहिए होता है। इन तीनों में वन टू थ्री में कोई साइक्लिक रेजोनेंस ही नहीं है, तो एलिफेटिक हो गए। ये एरोमेटिक क्यों है, मैंने आपको स्ट्रक्चर पायरोल और पिरिमिडिन की तीन स्ट्रक्चर रटने को बोला है क्योंकि एनसीईआरटी में दी हुई है, और ये पिरिमिडिन है, ठीक है, और इसके ऊपर में यहाँ लॉन पेयर होता है। तो अपने को पूछा है फोर्थ वाला। अब आप भी देखो एलिफेटिक और एरोमेटिक में से एलिफेटिक ज़्यादा बेस, ज़्यादा बेसिक होते हैं, तो अगर आप कंपेयर करोगे ये तीनों एलिफेटिक है तो ये तो स्ट्रॉन्ग बेस होंगे और ये वीक बेस होगा, तो अपने को वीक ही तो पहचानना है, कितना आसान है। ओके, ये वाला शॉर्ट नोट्स जो मैंने बनाया ना रेड वाला, ये ज़रूर आप लिख देना। ये क्वेश्चन अभी जेई में आया हुआ है, जेई में, ठीक है। अभी जो ऑनलाइन वाले पेपर हो रहे हैं ना वो वाले, ओके। तो यहाँ पे पूछा है L S D is most basic. अब कौन सा ग्रुप, एक तो ये ग्रुप है, एक ये वाला नाइट्रोजन है, एक ये वाला नाइट्रोजन है। अब इन तीनों में मुझे ना एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताओ। ये एल एस डी मॉलिक्यूल है, वो होता है ना लाइसर्जिक डाइएसिटाइल, ऐसा कुछ मॉलिक्यूल होता है, ड्रग्स होती है। इसमें तीन नाइट्रोजन है, इन तीनों नाइट्रोजन में से कौन सा ज़्यादा, कौन सा ज़्यादा बेसिक है, ठीक है। तो कौन सा ज़्यादा बेसिक होगा, अब आप मैं बताऊँ आपको कैसे बताऊँगा, बताऊँ। देखो ये है, ये रिंग एरोमेटिक है और ये इस रिंग से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, ये रिंग एरोमेटिक है, इतना पता चलता है ना, बेंजीन है तो ये एरोमेटिक है, और ये इस एरोमेटिक रिंग से डायरेक्ट जुड़ा हुआ एन है, तो ये कैसा हो गया, ये हो गया एरोमेटिक। और एरोमेटिक है, एरोमेटिक एमीन है, एन एस क्या होता है, सेकेंड डिग्री एमीन होता है, तो एरोमेटिक एमीन है। ये क्या है, ये है एन फिर सी और ओ, ये तो एमाइड है। तो और क्या ये एरोमेटिक रिंग से जुड़ा हुआ है, नहीं, तो ये क्या है, एलिफेटिक एमाइड है, एलिफेटिक एमाइड है। पहचानने में कोई दिक्कत नहीं आई ना। एन एच हो, एन एच टू हो या एन हो, एमीन होते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ और उसके बाद में नाइट्रोजन होता है उसे एमाइड बोलते हैं। ये अपन I U P C naming में सीखे थे, तो ये एमाइड है। इस नाइट्रोजन को देखोगे तो क्या ये किसी बेंजीन रिंग से या फिर एरोमेटिक स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है, नहीं जुड़ा हुआ है। और तो और ये एन है तो ये क्या हो गया, ये हो गया एलिफेटिक एमीन, एमाइड नहीं है, एमीन है, थ्री डिग्री एमीन है। अब आप ये वाला देखो, सबसे अगर इसमें बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालोगे, सबसे पहले एलिफेटिक एमीन निकालोगे तो ये दो नंबर वाला सबसे ज़्यादा एलिफे बेसिक होगा। उसके बाद आप देखोगे एरोमेटिक एमीन, ये वाला वन नंबर, और सबसे कम होगा बेसिक थ्री नंबर वाला। समझ में आई बात? अपन पहले यही पॉइंट यूज़ कर रहे हैं, पहला वाला। इससे नहीं निकलेगा आंसर तो दूसरे पे जाएंगे, दूसरे से नहीं निकलेगा तो तीसरे पे जाएंगे। ऐसा ही तो मैंने पूरे क्वेश्चंस में किया है। और आधा GOC acidic strength basic strength भी होता है, और आज मैंने लास्ट में आपको एक की पॉइंट दे दिया तीनों को एक साथ लिखा के, ठीक है। तो इसका ऑर्डर पूछेगा तो ये हो जाएगा, और मोस्ट बेसिक पूछेगा तो कौन सा होगा, दो नंबर वाला। आसान था कि नहीं था? लग रहा था ना हार्ड, बट आसान हार्ड नहीं था ना। जेई में आया हुआ है, एम्स में आया हुआ है, तो नीट में भी तो आ सकता है। ओके, फिर से ये पिरामिडिन है और ये एरोमेटिक है, ये पायरोल है, एरोमेटिक है, ये एनिलिन है, एरोमेटिक है। अब तो नाम याद हो गए होंगे ना, कितनी बार तो आ चुके हैं और ये क्वेश्चन भी कर चुके हैं। अब मैंने आपको बताया था इस, इस पायरो, इस पिरामिडिन का जो नाइट्रोजन होता है वो लॉन पेयर जो होता है रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होता है, और ये वाला लॉन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व होता है, ठीक है, और ये वाला भी रेजोनेंस में इन्वॉल्व होता है। ये, ये वाला क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ और इसका आंसर आया था फर्स्ट वाला, याद करो, क्योंकि ये दोनों रेजोनेंस, ये वाला लॉन पेयर और ये वाला लॉन पेयर, दोनों के दोनों क्या कैसे हैं आपके डीलोकलाइज्ड है। तो एक आप यहाँ पे भी एक पॉइंट और भी ऐड कर सकते हो बेसिक स्ट्रेंथ में, अगर लॉन पेयर सेम सेम आ जाए ना तो आप ऐड कर देना कि लोकलाइज्ड लोन पेयर होगा ना वो ज़्यादा बेसिक होगा, लोकलाइज्ड और डीलोकलाइज्ड में से, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा। ओके, शॉर्ट नोट्स बन गया ना अपना एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ का बस। ओके, अगला वाला क्या पूछ रहा है, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस। अब मैं आपको बता दूं, ये आपका ये जो स्ट्रक्चर होती है ना, ये जो सेकंड वाली, इसको बोलते हैं ग्वानिडीन। मैंने शुरू शुरू में आपको बताया भी था कि एलिफेटिक एमीन से भी एक स्ट्रक्चर ज़्यादा बेसिक होती है, वो होती है ग्वानिडीन। बट ये बहुत अपने काम नहीं आती, ये वाला क्वेश्चन आता नहीं है नीट में, इसीलिए मैंने बताया नहीं था आपको। तो इसी स्ट्रक्चर को बोलते हैं ग्वानिडीन। एक कार्बन होगा और उससे तीन नाइट्रोजन जुड़े होंगे ऐसे, इसको बोलते हैं ग्वानिडीन, ऐसी स्ट्रक्चर को। और ये जो होती है ना ग्वानिडीन, आप यहाँ लिख भी सकते हो, बट एग्जाम में आएगा नहीं, इसीलिए मैंने लिखाया नहीं था। ग्वानिडीन, ग्वानिडीन एलिफेटिक एमीन से भी ज़्यादा बेसिक होती है। तो ये आपका शॉर्ट नोट्स हो गया। बट ग्वानिडीन वाला क्वेश्चन नीट में कभी नहीं आएगा, तो घबराना नहीं है। बट यहाँ क्वेश्चन आ गया है तो अपन सॉल्व कर लेते हैं। अब यहाँ पर बोल रहा है के बी का ऑर्डर। अब मैं पहले आपको लिखा चुका हूँ सारा कुछ पॉइंट कि के ए का मतलब होता है एसिडिक स्ट्रेंथ का ही ऑर्डर, ठीक है, और पी के ए का मतलब होता है एसिडिक स्ट्रेंथ का उल्टा ऑर्डर, और ठीक है, और पी के बी का मतलब होता है एसिडिक स्ट्रेंथ का सेम ऑर्डर, और अगर अपने को के बी पूछेगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ का उल्टा ऑर्डर, ठीक है, ये होता है। ये भी पहले लिखा चुका था मैं आपको। और बेसिक का मतलब क्या होता है, और या फिर वन अपॉन बेसिक। ए और ए और के ए और पी के ए ये एसिड के लिए डिफाइन होते हैं, और बी जो होते हैं वो बेस के लिए होते हैं। और अपने को पता है एसिड और बेस इस आपस में उल्टे सीधे होते हैं, होते हैं ना उल्टे सीधे, मतलब जो उल्टे सीधे मतलब आप समझ रहे हो ना, उल्टे सीधे होते हैं। ओके, तो मैं आपको यहाँ लिखा देता हूँ, ये इसे लिखना सही नहीं रहेगा, बट हाँ चलिए ऐसा लिखा लेता हूँ। अब के बी या फिर बेसिक स्ट्रेंथ या फिर पी के बी या फिर पी एच, और इसमें पी एच होता है उल्टा। तो ये रिलेशन होता है आपस में। पहले भी मैं लिखा चुका था, लेकिन अभी ये आपको पता है आज ये सेकंड लास्ट वीडियो, कल एक वीडियो और आएगा, उसके बाद में ये ख़त्म है। फिर अपन जीओ सी सेकंड करेंगे और रोज़ साथ में एक वीडियो आएगा आइसोमेरिज्म का, ठीक है। हो गया ये बात आपको क्रिस्टल क्लियर? ओके रेडी। तो यहाँ पे और याद रखो एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ एक दूसरे के उल्टे होते हैं, ये तो आपको पता ही है।
ओके, तो अपने को एसिड और बेस में अब यहाँ पे पूछा है के बी लिखा है, के बी मतलब बेस की बात कर रहा है, तो अगर के बी की बात कर रहा है तो, तो के बी क्या था, इसमें तो बेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, तो एसिड का क्या हो जाएगा उल्टा, तो के बी का मतलब क्या हो जाएगा वन अपॉन एसिड, मतलब एसिड की स्ट्रेंथ निकालना है और फिर उसका उल्टा कर देना है, ये है के बी का मतलब। अब यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ देखोगे तो ये सारे के सारे आपको क्या दिख रहे हैं, सारे के सारे आपको अल्कोहल दिख रहे हैं, ना कि फिनॉल। क्यों है? क्योंकि अल्कोहल इसीलिए है क्योंकि रिंग से डायरेक्टली अटैच नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे प्लस एम माइनस एम की बात नहीं लगेगी, इसीलिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्लस एम माइनस एम कब लगते हैं? जब कोई भी ग्रुप इस रिंग से, ये ओ एच अगर रिंग से डायरेक्ट अटैच होता तब फिनॉल होता, तब लगता है, ठीक है। अब इन सब में ये सब इसमें कॉमन है, इतनी सी चेन, ठीक है। अब उसके बाद में ये बेंजीन रिंग इस पर माइनस आई लगा रही है, ओके, माइनस आई लगा रही है, और ये एन ओ टू है तो और ज़्यादा माइनस आई लग रहा है, ओ सी एस थ्री है तो और ज़्यादा माइनस आई लग रहा है, ठीक है, और सी एल है तो माइनस आई लग रहा है। तो अपने को पहले क्या करना है, बेसिक स्ट्रेंथ निकालनी है। इन सब का माइनस आई ही लग रहा है, पहली बात ये बता दूँ आपको, इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ओ एच इस रिंग से डायरेक्टली अटैच नहीं है। डायरेक्टली अटैच होता तो वो उसके साथ रेजोनेंस में होता, और रेजोनेंस में होता तब प्लस एम और माइनस एम की बातें होती। आपको बता चुका मैं आपको कि प्लस एम और माइनस एम रेजोनेंस होता है तभी लगता है। अब ओ एच इस रेजोनेंस, ओ यहाँ का जो ओ एच है ना वो रेजोनेंस में नहीं जा रहा है, दिख रहा होगा आपको कि यहाँ पे क्या होगा, ये कार्ब, ये है कार्बन, ये ऐसे बेंजीन रिंग में ये डबल बॉन्ड होगा ऐसे, तो पाई सिग्मा, फिर ये सिग्मा, फिर ये सिग्मा, तो सिग्मा और सिग्मा हो गया ना, तो रेजोनेंस तो बन ही नहीं रहा है। तो यहाँ रेजोनेंस नहीं है तो प्लस एम माइनस एम की बात नहीं करेंगे। एन ओ टू का भी माइनस आई लगता है, ओ सी एस थ्री का भी माइनस आई लगता है, सी एल का भी माइनस आई लगता है। अब अपन देखेंगे डिस्टेंस, नंबर और पावर के अकॉर्डिंग। डिस्टेंस सबकी बराबर है, ठीक है, एसिडिक डिस्टेंस में माइनस आई बढ़ाता है, तो डिस्टेंस, फिर नंबर देखेंगे, फिर पावर देखेंगे। तो देखिए आप इसको डिस्टेंस, नंबर और पावर, नंबर भी सेम है, फिर पावर में देखोगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी, ठीक है, तो वो आपका क्या हो जाएगा, ओके। फिर बढ़ते हैं अपन आगे, which of the following highest nucleophilicity. मैंने बोला था न्यूक्लियोफिलिसिटी का जब भी ऑर्डर पूछे तो अपन बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकाल के बता देंगे। हालांकि न्यूक्लियोफिलिसिटी अपन जी ओ सी टू में अच्छे से पढ़ते हैं डिटेल में, बट यहाँ पर सिंपल बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बता देंगे अपन लोग। अगर आंसर आता है तो बढ़िया है, नहीं आएगा तो अपन बोल देंगे कि इस क्वेश्चन को जी ओ सी टू में सॉल्व करेंगे। अब एसिडिक स्ट्रेंथ कैसे निकाल, बेसिक स्ट्रेंथ निकालेंगे, बेसिक स्ट्रेंथ कैसे निकालेंगे, सबको हाइड्रोजन दे दो इनको, तो ये एच एफ बन गया, ये एच टू ओ बन गया और ये सी एच फोर बन गया, ये एन एच थ्री बन गया। अब इसमें से बेसिक स्ट्रेंथ बताना है। अब आप देखो सीधी सी बात है, ये इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन बन गया और इनऑर्गेनिक में एसिडिक स्ट्रेंथ होती है ना, वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। मैंने पीरियोडिक टेबल में आपको समझाया था और क्वेश्चन भी करवाए थे एसिडिक स्ट्रेंथ के इनऑर्गेनिक के। तो अब यहाँ सबसे अच्छा बेस ढूंढना है क्योंकि अच्छी न्यूक्लियोफिलिसिटी ढूंढनी है। तो यहाँ सबसे अच्छा बेस जो है वो एम ये वाला, आपको इससे भी अच्छा बेस एन एस थ्री, आप मैंने एन एस थ्री के ऊपर में क्लिक करा है पहले, लेकिन एन एस थ्री से भी अच्छा बेस सी एच फोर होगा। क्यों होगा? क्योंकि सीधा दिख रहा है acidic strength is proportional to directly proportional to electronegativity, तो basic strength is inversely proportional, तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? Inversely proportional to electronegativity. तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी उसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, सी एच फोर की बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होगी, तो वो सबसे अच्छा न्यूक्लियोफाइल है। फिर से अगेन यही न्यूक्लियोफाइल का ऑर्डर पूछ रहा है, तो सबको हाइड्रोजन दे दो, ये क्या बन जाएगा? एच टू ओ, पहला वाला एच टू ओ बन जाएगा, दूसरा वाला क्या बनेगा? C S three C double O H, अगला वाला क्या बनेगा? ये बनेगा C S three O H. सबको हम लोग क्या दे रहे हैं? एक हाइड्रोजन दे रखे हैं। ये क्या बन रहा है? C six H five O H, यानी कि फिनॉल। अब आपको पता है, ये तो मैंने आपको एक फिक्स ऑर्डर लिखा रखा है। सबसे अच्छा एसिड जो होता है वो होता है ये वाला, ये एक नंबर पे आ जाएगा, उसके बाद फिनॉल आएगा, फिनॉल से भी ज़्यादा हो, फिनॉल के बाद आएगा मिथाइल अल्कोहल, फिर आएगा वाटर। आएगा कि नहीं आएगा? यही ऑर्डर होता है ना। तो अब ये तो एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, एसिडिक स्ट्रेंथ का उल्टा जो होगा वो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा। तो बेसिक स्ट्रेंथ में आ, सबसे जो फोर नंबर पे आया है वो सबसे अच्छा बेस होगा, वाटर सबसे अच्छा बेस होगा, वाटर सबसे अच्छा बेस है तो सबसे अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, तो ओ एच जो है ना वो सबसे आगे आना चाहिए था, इन तीनों में आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा। ओ एच के बाद में आना चाहिए मिथाइल अल्कोहल, तो इसमें नहीं आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है। मिथाइल अल्कोहल के बाद में आना चाहिए ये आपका फिनॉल, इसमें आ रहा है फिनॉल, तो ये हो गया। मतलब सिंपल आपको एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालना, उसका उल्टा करोगे वो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो जाएगा, और जो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होता है वही न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर होता है। ये क्वेश्चन न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर तो बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। फिर से यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर बताना है, और ये सेम क्वेश्चन यही वाला है, एक सौ छः जो अपन ने किए हैं वही वाला क्वेश्चन है, तो इसको मैं बार बार नहीं करवा रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, स्ट्रॉन्गेस्ट न्यूक्लियोफाइल। अब सबको एसिड बनाओ पहले, ये क्या हो जाएगा? एच टू ओ, ये क्या हो जाएगा? Thio alcohol C S three H H, और ये हो जाएगा मिथाइल अल्कोहल है ये, और ये है C S three O H. अब आप बोलोगे C S three O H और ये तो दोनों सेम सेम हो गए, कोई बात नहीं, आप रुक जाओ। यहाँ अपने को देखना है सबसे अच्छा बेस, तो आप, आप आसानी से यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर तो निकाल ही लोगे, ये दोनों तो सेम है, कोई बात नहीं। मिथाइल अल्कोहल्स पानी से अच्छा भी एसिड होता है और मिथाइल अल्कोहल से भी अच्छा एसिड होता है थायो अल्कोहल, ठीक है। ये है एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर। तो इसका एसिडिक स्ट्रेंथ का जो उल्टा होगा वो होगा बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर, है ना। बट इस क्वेश्चन को अपन लोग सही से यहाँ नहीं कर पाएँगे क्योंकि यहाँ इस पे नेगेटिव दिया है और ये ओ एस दे दिया। तो इस, इस चैप्टर को, इस क्वेश्चन को अपन लोग करेंगे वहाँ पे कहाँ जा करके न्यूक्लियोफिलिसिटी वाला चैप्टर करेंगे जी ओ सी टू में, वहाँ करेंगे। फिर से यहाँ न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर पूछ रहा है और ये तो वही क्वेश्चन है जो अपन यहाँ करके आए थे, जो सबसे अच्छा आपको पता है ये वाला सबसे आया, सी एच फोर सबसे आगे आया था, सी वाला सबसे आगे आएगा सी, उसके बाद में एन एच टू आया था तो डी आएगा। इनको कुछ भी मत करो, एसिड बनाओ मतलब एच दे दो और फिर बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालो, जो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आएगा वही न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर आएगा। ओके, उसके बाद अपन बढ़ते हैं आगे। चलिए, ये नीट के क्वेश्चन है पुराने, बोलता है most reactive towards E S R. ये क्वेश्चन जी एस सी टू में अपन मैंने करवा रखे हैं सारे जी ओ सी टू के वीडियोस अब आपको देखने पड़ेंगे, मैं रेगुलर वीडियोस दूंगा और साथ में करना है। तो मैंने एक फिक्स ऑर्डर लगा रखा है इसमें जी ओ सी टू का, मतलब ई एस आर का ऑर्डर लगा रखा मैंने जी ओ सी टू में, ठीक है। तो वहीं आप देखोगे तो ये फिनॉल सबसे आगे होता है, मतलब E S R plus M और ई एस आर का ऑर्डर यही होता है, plus M plus H plus I और न्यूट्रल। और इसको मैंने डिटेल में बता रखा है कैसे, सिर्फ यही नहीं होता है, इसके अलावा भी होता है माइनस आई माइनस एच और माइनस एम। यहाँ आप आसानी से बता दोगे ये वाला होगा। ओके, अब यहाँ पे स्टेबिलिटी बतानी दूसरे क्वेश्चन पे, तो स्टेबिलिटी बतानी कार्ब एनायन, सीधी बात है कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी, तो माइनस आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल प्लस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आर का मतलब है मिथाइल ग्रुप मान लो आप, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये इस कार्बन पे माइनस आई लग रहा है ट्रिपल बॉन्ड का, और इस पे डबल बॉन्ड का माइनस आई लग रहा है, ठीक है। तो ट्रिपल बॉन्ड का माइनस आई है, यहाँ पे डबल बॉन्ड के माइनस आई ज़्यादा है और यहाँ प्लस आई है, तो ये फोर्थ वाला आपका सबसे पीछे चला जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा, क्योंकि प्लस आई वाला तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो फोर्थ वाला सबसे पीछे जाएगा, ये और ये तो नहीं हो सकता। और पहले सबसे पहले क्या देखते हैं, डिस्टेंस। अब इन सब में माइनस आई लग रहा है तीनों में, तो पहले देखेंगे डिस्टेंस, तो सब में एक जिस कार्बन से जुड़ा है उसी पे लगा हुआ है डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड जो भी है, जिस कार्बन पे नेगेटिव उसी पे, तो डिस्टेंस तो बराबर है। उसके बाद अपन देखेंगे नंबर, ठीक है, और तो सब में डबल बॉन्ड ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको पता है बेंजीन वाला भी अपन ने देख रखा है, तो एक एक लगे हैं ग्रुप सब में। नंबर के बाद देखेंगे पावर। अब जब पावर का, जब अब माइनस आई का ऑर्डर याद करो, जब माइनस आई का ऑर्डर याद करते हैं तो पहले ट्रिपल बॉन्ड आता है, फिर बेंजीन आती है, फिर डबल बॉन्ड आता है। माइनस आई का ऑर्डर याद करो जो सबसे पहले फर्स्ट मतलब शुरुआत की वीडियोज़ में अपन ने देखा था, तो ये वाला ऑर्डर आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है ना, समझ में आई बात। डिस्टेंस नंबर ऑफ पावर देखा, इस आप ये मत मान लेना कि यहाँ नंबर बेंजीन के तीन नंबर है, नहीं, इस, इस पूरे ग्रुप को अपन बेंजीन को एक ही मानेंगे, एक ग्रुप। और फिर अपन माइनस आई के ऑर्डर में जाएंगे तो अपन ने बोलना था वहाँ ट्रिपल बॉन्ड पहले आता था, डबल बॉन्ड में पहले बेंजीन आती है और फिर डबल बॉन्ड में ये आपकी एल्कीन आती है। ये आप माइनस आई का ऑर्डर देखोगे तो ये आएगा। ओके, मैंने पूरे बेंजीन को एक ही ग्रुप माना है, अलग अलग ग्रुप नहीं माने हैं, तो आप नंबर सेम मानोगे, डिस्टेंस सेम थी, नंबर सेम थे, पावर पे अलग अलग थी। अगला क्वेश्चन, हाइड्रोलाइज्ड मोस्ट ईजिली। अब हाइड्रोलाइज्ड मोस्ट, मोस्ट ईजिली का अगर आप क्वेश्चन पूछोगे मेरे से तो मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा। और या सिंपलिस्ट अगर आपको हाइड्रोलाइज्ड का पूछना है, हाइड्रोलाइज्ड जो आसानी से हो जाए, वैसे हालांकि हाइड्रोलाइज्ड में बहुत सारी चीज़ें फैक्टर करती है, लेकिन माइनस आई के जो माइनस आई का होता है ना, जैसे देखो आपको यहाँ पेन भी डिचार्ज हो चुका है, देखो हाइड्रोलाइज्ड का पूछे ना, अगर हाइड्रोलाइजिंग कैपेसिटी अगर पूछेगा आपसे तो वो अपने S N one S N two reaction में जाता है, तो उसके हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व होता है। बट यहाँ अगर अपन जीओसी से कंपेयर करके थोड़ा भी देखना चाहे तो आप अपने शॉर्ट नोट्स में एक ऐड पॉइंट कर दो। कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी से कौन कौन से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ का क्वेश्चन सॉल्व होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और एक आपका लिविंग ग्रुप टेंडेंसी का होता है, और एक आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है हाइड्रोलाइसिस का। तो हाइड्रोलाइसिस वो आसानी से होता है जिसमें माइनस आई लग रहा हो, मतलब माइनस आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हाइड्रोलाइसिस। ठीक है, तो कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी से आप तीन क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, एक तो माइनस आई से, ठीक है, जो कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है ना वही हाइड्रोलाइसिस का होता है, वही आपका लिविंग ग्रुप टेंडेंसी का होता है, वही आपका एसिडिक स्ट्रेंथ का होता है, जो कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है। यहाँ पे इसे की पॉइंट बना करके लिख सकते हो अपने नोट्स में। तो यहाँ पे सबसे स्टेबल कार्ब एनायन कौन सा है, तो आप सीधी सी बात देखोगे कि ये रिंग और ये ग्रुप सब में कॉमन है। अब आप पैरा पे जो ग्रुप लगे हैं तो ये माइनस एम लगाएगा और ये प्लस एम लगाएगा, ये न्यूट्रल है और ये माइनस आई लगाएगा। अब इनकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर निकालोगे तो माइनस एम वाला सबसे आगे, फिर माइनस आई वाला, फिर न्यूट्रल वाला और फिर प्लस एम वाला। ये इनकी कार्बन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर आएगा। तो जो सबसे आगे आएगा वो सबसे ज़्यादा स्टेबल है, और जो सबसे ज़्यादा स्टेबल है वो मोस्ट स्टेबल या मोस्ट ईजिली चला जाएगा आपका हाइड्रोलाइसिस में। ओके, अगला क्वेश्चन not correct.
न्यूक्लियोफाइल के बारे में मैंने बहुत सारे स्टेटमेंट आपको बताए थे जब अपन न्यूक्लियोफिलिसिटी पढ़ रहे थे, मतलब न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल पढ़ रहे थे तब। न्यूक्लियोफाइल में क्या पढ़ा था आपने, जिसको न्यूक्लियस की रिक्वायरमेंट थी, याद करो वही थे ना। तो जिसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज थे, याद करो, आर नेगेटिव, ये नेगेटिव, वो नेगेटिव, और जिसके ऊपर भी लोन पेयर था, था और एक multiple bond in same atom, ऐसा था कहीं नहीं था। तो ये सब न्यूक्लियोफाइल में थे। तो न्यूक्लियोफाइल क्या हो सकता है आपका, नेगेटिव हो सकता है और न्यूट्रल हो सकता है। और इसके पास में न्यूक्लियो, इसके पास में लोन पेयर है तो ये लोन पेयर डोनेट कर सकता है। और जो लोन पेयर डोनेट करता है, जो लोन पेयर डोनेट करता है उसको आप क्या बोलते हो, लुईस एसिड या लुईस बेस, है ना। तो ये लोन पेयर डोनेट कर सकता है, तो लोन पेयर डोनेट कर सकता है, इसका मतलब ये है आपका लेविस बेस है। और पहला ऑप्शन आपको क्या बोल रहा है कि ये लेविस एसिड है, तो ये बात तो गलत हो गई ना, लेविस एसिड तो नहीं होगा, ये क्या होगा आपका, लेविस बेस होगा। तो पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। अगला बोलता है, पहला ये तो इनकरेक्ट हो गया और अपने को इनकरेक्ट ही ढूंढना था। अमोनिया, अमोनिया मतलब एन एच थ्री, अब इसके ऊपर में लोन पेयर होते हैं अमोनिया के ऊपर में, तो जो भी लोन पेयर वाले होते हैं वो न्यूक्लियोफाइल होते हैं, ये सही है स्टेटमेंट। अगला, nucleophile attack low electron density. Nucleophile को क्या चाहिए, न्यूक्लियस चाहिए, तो वो वहाँ करेगा ना, इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए इसको, इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन चाहिए, ये न्यूक्लियोफाइल है, इसको न्यूक्लियस चाहिए, इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जहाँ कम होगी वहाँ पे ही अटैक करेगा ये, ये बात सही है। ये सारे पॉइंट अपन न्यूक्लियोफाइल में डिस्कस कर चुके थे, ये पॉइंट सही है। ये बोल रहा है न्यूक्लियोफाइल को इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत नहीं होती है, सही बात है, इसको तो पॉजिटिव चार्ज की ज़रूरत होती है, ठीक है, इसको इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती नहीं है, वो तो इलेक्ट्रॉन पेयर अपने डोनेट कर रहा होता है। ओके, ये बात अपन ने सारी डिस्कस की थी, तो इसका आंसर जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। आपने देखा नीट के सारे क्वेश्चन अपने से इससे बन रहे हैं। ये बोल रहा है वीकेस्ट बेस, अब बेस के लिए अपन ने वो जो एम्स 2013 का क्वेश्चन है तीन का, अपन क्या बोल रहे थे, एलिफेटिक एमीन सबसे आगे है ना, फिर एरोमेटिक एमीन, फिर एलिफेटिक एमाइड, फिर एरोमेटिक एमाइड, और उसके बाद में बेसिक स्ट्रेंथ के लिए अपन बोले थे प्लस आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, माइनस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, और लोन पेयर वाले में लोकलाइज्ड डीलोकलाइज्ड, और एक वो plus M plus I plus H वो वाला ऑर्डर। तो इसमें देखो ये सी सिक्स एच फाइव मतलब बेंजीन रिंग है, और उसके बेंजीन इसकी स्ट्रक्चर बनाते हैं पहले वाले की, C S two N S two ऐसी होगी कुछ। और ये है क्या आपका benzene, C six H five मतलब बेंजीन रिंग, हमेशा याद रखो, और सी एस टू और एन एच और ये सी एस थ्री। ओके, अगले वाले में क्या है, C S two N S two और ये एन ओ टू ग्रुप, और ये है सी एस थ्री एन ये एच और सी डबल ओ और ये एच। अब आपको ये एमीन दिख रहा है, एन एच टू है तो एमीन का मतलब क्या होता है, एमीन कौन कौन होते हैं पहले ये बता दूं मैं आपको। एन एच टू एमीन होता है, एन एच एमीन होता है, और अगला एन लिखा है वो भी एमीन होता है। एमाइड कौन होता है, एमाइड होता है carbon double bond oxygen single bond nitrogen. तो ये देखो ये एमाइड है, और देखो एमाइड, ये तीनों एमीन है, वन टू थ्री तीनों एमीन है। और एमीन और एमाइड में अगर आप कंपेयर करोगे तो एमाइड पीछे लिखा मैंने, देखो एलो पहले लिखा एलिफेटिक एमीन, फिर लिखा एरोमेटिक एमीन, फिर लिखे एमाइड। तो एमाइड तो वीक बेस होते हैं, ऑप्शन सेलेक्ट किया तुरंत आंसर आ गया अपना, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स फिर से ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग वाला आपको बता दें, मैं, मैंने जीओसी में, जीओसी मैंने पढ़ा रखी है, ठीक है ना। मैं आपको वीडियोस रेगुलर दे दूंगा कि कौन सा आपको आज देखना है, कौन सा कल देखना है, और उसके अकॉर्डिंग उसके क्वेश्चन करवाऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग देखना था, तो आपको देखना है कि ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं प्लस एम वाले, कौन से, प्लस एम वाले। तो यहाँ पे प्लस एम किसका होता है, लॉन पेयर वालों का प्लस एम। हालांकि अभी आपको समझ में नहीं आएगा शायद तक, क्योंकि आपने जीओसी के लेक्चर्स नहीं देखे हैं जीओसी टू के, तो इसको आप जीओसी टू में होल्ड करके छोड़ सकते हो, वो देखोगे तुरंत हो जाएगा। मैंने वहाँ पे भी ये क्वेश्चन करवाया है। स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड पूछ रहा है आपने से, स्ट्रक्चर बनाओ सबकी, C S three C W H, ये है C six H five O, तो ये हो गया आपका सेकंड वाले की स्ट्रक्चर बनाऊँ मैं, सी डब्ल्यू एच और ये, इन दोनों में तो आप आसानी से कंपेयर कर लोगे। ये एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड है और ये बेंजोइक एसिड है, तो अपन डायरेक्ट जो ऑर्डर लिखे थे उसमें ही आप इसको तो पीछे छोड़ दोगे, तो इसको कंपेयर करने का तो मतलब ही नहीं है। मैंने एक ऑर्डर फिक्स लिख के दिया था आपको, उसमें ये सबसे पहले आता था फॉर्मिक एसिड, उसके बाद बेंजोइक एसिड, और उसके बाद आते हैं ये सारे एलिफेटिक वाले, ठीक है। उसके बाद में अगला वाला करते हैं, ये है बोलता है बेंजीन है, बेंजोइक एसिड है ये भी, और उसके मेटा पे एक लगा है ग्रुप, कौन सा, ओ सी एस थ्री। फिर अगला पैरा पे लगा है, देखो स्ट्रक्चर बनानी तो आपको आनी ही पड़ेगी, ओ सी एस थ्री। अब इस पे यहाँ पे आपको पता है प्लस एम और माइनस एम कब लगता है, जब रेजोनेंस हो, बिल्कुल रेजोनेंस है यहाँ पे, बट ऑर्थो और पैरा पे, तो यहाँ इसका लगेगा प्लस एम नहीं लगेगा, लॉन पेयर है इसके पास में, फिर भी इसका प्लस एम ऑर्थो और पैरा पे लगेगा, इसका यहाँ माइनस आई पे लगेगा। अब स्ट्रॉन्ग, अब आपको पता है एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या होता है, पहले आपने देखा है कि वो फिक्स ऑर्डर वो लगा दिया, उससे आंसर बना नहीं। उसके बाद माइनस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो माइनस आई सब में माइनस आई लगे तब वो काम में लेना है। अगर गलती से भी रेजोनेंस आ जाए तो फिर वही क्वेश्चन काम में लेना है, प्लस एम वो सबसे आगे आएगा माइनस एम वाला, फिर माइनस एच वाला, फिर माइनस आई वाला। तो अपने को स्ट्रॉन्गेस्ट चाहिए, तो यहाँ पे माइनस एम तो है नहीं, माइन और न्यूट्रल, फिर प्लस आई और फिर प्लस एम पीछे, है ना। तो आपको पता है यहाँ पे यही ऑर्डर सेकंड वाला सबसे मेटा वाला माइनस आई वाला सबसे अच्छा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार कर चुका मैं इसको बार बार नहीं करवा रहा हूँ, एम्स में आया हुआ है, इसका आंसर थर्ड होता है, तीन बार करवा चुका है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन डिसोसिएशन कांस्टेंट। अब आप बोलोगे ये भैया डिसोसिएशन कांस्टेंट तो आपने बताया नहीं है, तो के ए का नाम ही होता है डिसोसिएशन कांस्टेंट। अब इनके नाम आप डिसोसिएशन कांस्टेंट बोलते हैं, के बी के को क्या बोलोगे, के बी को क्या बोलोगे, ये सब सारी चीज़ें अपन पढ़ते हैं आयनिक इक्विलिब्रियम में, ठीक है। तो के ए को ही डिसोसिएशन कांस्टेंट बोलते हैं। डिसोसिएशन कांस्टेंट हाईएस्ट किसके लिए होगा, मतलब के ए हाईएस्ट किसके लिए होगा, ठीक है। तो सीधी सी बात है, एसिड जो होता है ना उनके लिए डिसोसिएशन, जो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा उसका डिसोसिएशन कांस्टेंट हाईएस्ट होता है। बट इस टाइप का अगर आपके पास में मिल जाए अगर आपको सॉल्ट, तो उसका डिसोसिएशन कांस्टेंट इससे भी ज़्यादा होता है, एसिड से भी ज़्यादा होता है। ये के ए की मतलब ये एम्स का क्वेश्चन है, तो इसने क्या कर दिया, पहली बात के ए मतलब कि डिसोसिएशन कांस्टेंट, आयनिक इक्विलिब्रियम का कम क्वेश्चन कम मतलब कंसेप्ट और ऑर्गेनिक का कंसेप्ट मिक्स कर दिया। तो आप ढूंढते रह जाओगे कि जो आप ऑर्गेनिक में क्या पढ़ते हो कि K A is proportional to acidic strength, मतलब जो एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा वही के ए का ऑर्डर होगा। बट इसने और गेम खेल दिया, एक सॉल्ट दे दिया, अगर सॉल्ट दिया तो उसको सबसे आगे रखो, ठीक है। हालांकि इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछता तो क्या होता, सबसे अच्छा एसिड होता फर्स्ट वाला, फिर होता टू वाला, फिर होता थ्री वाला, ओके। बट ये इससे भी आगे आ गया है डिसोसिएशन कांस्टेंट में, फोर्थ वाला। अगला वाला एरोमेटिक कौन सा है, कौन सा एरोमेटिक कौन सा एंटी एरोमेटिक है, ये सारे ये सारे मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूँ। पहले वाले को चेक करते हैं, इसमें पाई सिग्मा पॉजिटिव रेजोनेंस है, इधर से भी pi sigma positive, cyclic resonance यहाँ पे है, ओके। इलेक्ट्रॉन देखोगे तो साइक्लिक रेजोनेंस है, इलेक्ट्रॉन देखोगे दो इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल यही कंडीशन होती है एरोमेटिक की, तो पहले वाला ही एरोमेटिक है, ओके। अगला वाला क्वेश्चन एम्स 2005 का, pyridine is less basic in tri methyl amine. Pyridine मतलब अब आपको, अब तो आपको स्ट्रक्चर याद ही हो गई होगी पिरिडीन की, कि अभी भी दिक्कत है, अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए पिरिडीन। और ये ट्राई मिथाइल एमीन मतलब एमीन है ये, tri ethyl C two H five, C two H five और सी टू एच फाइव, ये ट्राई मिथाइल एमीन है, tri ethyl sorry tri ethyl amine है, ठीक है। अब देखो मैंने ये एलिफेटिक है, ये एरोमेटिक है, हम्म, तो आप मैंने आपको लिखा रखा है कि एलिफेटिक और एरोमेटिक में से एलिफेटिक अच्छे होते हैं, ये होते हैं, बट ये इसका रीज़न नहीं होता है, ये इसका रीज़न नहीं होता है।
रीज़न होता है ये यहाँ पे जो है ना, इसका रीज़न जो होता है ना कि अपन एलिफेटिक को सबसे आगे रखते हैं, एरोमेटिक को पीछे रखते हैं, ये मैंने आपको रीज़न बताया नहीं था, बट रीज़न इसका होता है इसमें हाइब्रिडाइजेशन के बेसिस पे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलूँ या हाइब्रिडाइजेशन बोलूँ, एक ही बात होती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में अब आनी चाहिए कि हाँ ऐसी बात हुई थी, ये भैया ने पहले नहीं बताई थी। तो एम्स में तो कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे। ये ए I P M T का क्वेश्चन है। अब देखो एम्स के क्वेश्चन तो मुझे भी कुछ कुछ नहीं आएंगे, but A I P M T के तो आपको भी आएंगे, मुझे भी आएंगे। अब बोल रहा हूँ मोस्ट एसिडिक 2017 का क्वेश्चन है। अब देखो सब में फिनॉल कॉमन है, यहाँ पे क्या लग रहा है, न्यूट्रल है ये, यहाँ पे एन ओ टू का माइनस एम, यहाँ तीन तीन एन ओ टू का माइनस एम, और यहाँ पे प्लस एच, तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट तो यही होगा ना, आप भी देखोगे। इसका नाम होता है picric acid, N C E R T में दिया हुआ है, ठीक है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड अगर कोई होता है तो वो होता है picric acid, most acidic in organic. जो भी अपन ने लिखा था ना, जो ऑर्डर लिखा था ना, अपन ने बोला था कि बेंजो फॉर्मिक एसिड को लिखा था सबसे आगे, सी एच डबल एच, तो ये पिक्रिक एसिड उससे भी आगे आएगा, पी ए लिख दे दो, पी ए लिख दे रहा हूँ उससे आगे, उससे भी आएगा। पूरी ऑर्गेनिक का स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड यही है, पिक्रिक एसिड। आगे बात समझ में पता तो लग रहा है ना कि इतने सारे माइनस एम वाले ग्रुप लगे हुए और मैं तीन तीन माइनस एम लगे हैं, तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी होगी। ये क्वेश्चन 2018 का है, बहुत आसान सा। बोलता है लेफ्ट टू राइट, मतलब इधर से इधर चलना अपने को। तो पहले आना चाहिए एस पी टू, ये रहा एस पी टू, फिर आना चाहिए एस पी टू, ये वाला कार्बन एस पी टू, फिर एस पी, ये रहा एस पी, फिर ये रहा एस पी। हाइब्रिडाइजेशन निकालना आपको सिखा चुका हूँ मैं कैसे निकालते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 14 जो है ना, देखो हर साल एक क्वेश्चन ऐसा आता है जो बलि का बकरा बनाता है बच्चों को, स्टूडेंट को, ठीक है, जिसमें एक ऑप्शन, दो ऑप्शन सही हो रहे होते हैं, बट एनटीए वाला को उसमें से किसी एक कोई आंसर सही देता है। 2018 में भी ऐसा ही हुआ था, इस क्वेश्चन के दो ऑप्शन सही थे, माइनस आई का ऑर्डर मैं आपको निकाल चुका हूँ, बता चुका हूँ आपको। ये सारे के सारे सिंगल बॉन्ड है, तो आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे इसको बता दोगे। फ्लोरीन सबसे आगे, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन। ये बैठ रहा है, ओके। अब आप बोलोगे भैया ये भी बैठ रहा है, बिल्कुल दोनों बैठ रहे हैं, दोनों आंसर होंगे, बट एनटीए ने आंसर ये वाला दिया था। ओके, मैं बता दूं आपको, आंसर दोनों करेक्ट हैं, कोई गलत नहीं है, बट ये वाला एनटीए ने दिया था। अगला वाला, ये 2019 में क्वेश्चन आया है एक्वस मीडियम में। तो एक्वस मीडियम में मैंने आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूँ कि अगर मिथाइल ग्रुप होगा तो ऑर्डर होगा 2 1 3, और इथाइल ग्रुप होगा तो ऑर्डर होगा 2 3 1। बड़े ग्रुप का बड़ा नंबर, छोटे ग्रुप का छोटा नंबर। यहाँ क्वेश्चन में मिथाइल ग्रुप दिया है तो पहले आएगा 2 डिग्री, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट आएगा 2 डिग्री, फिर आएगा 1 डिग्री, फिर आएगा 3 डिग्री, 2 1 3। कब? जब आपको मिथाइल ग्रुप दिया हो तो।
एक्वस मीडियम बोलेगा तो ही ध्यान रखना, एक्वस सॉल्यूशन या एक्वस मीडियम दिया हुआ होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है a tertiary butyl carbocation, tertiary butyl carbocation मतलब कि पहले टर्सरी ब्यूटाइल बनाते हैं, ये कार्बोकैटायन है, ये आपका टर्सरी ब्यूटाइल हो गया, मैथ एथ प्रोप ब्यूट, चार कार्बन हो गया ना, ओके, ये टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन हो गया, ये टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन है, ठीक है। अब, अब ये बोल रहा है सेकेंडरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन, अब इसमें से सेकेंडरी ब्यूटाइल बनाते हैं। टर्सरी सेकेंडरी ये वर्ड कैसे यूज़ बनाते हैं अपन, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, ठीक है। अब ये, ये टर्सरी है और ये सेकेंडरी है, ओके। तो टर्सरी वाला ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे अब, अब आपको लगेगा कि भैया कि ये वाला ज़्यादा स्टेबल है, सीधी सी बात है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसका प्लस आई लग रहा है, इसका प्लस आई लग रहा है, इसका तीन ग्रुप का प्लस आई लग रहा है, यहाँ पे दो ग्रुप का प्लस आई लग रहा है। बट यहाँ जब भी स्टेबिलिटी की बात आएगी तो अपन स्टेबिलिटी का ऑर्डर तो प्लस आई से लगा देते हैं, बट इसका जो मेन रीजन होता है वो होता है हाइपर कंजुगेशन, ठीक है। क्यों? ये इस कार्बोकैटायन के रिस्पॉन्स में यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन बोलते हैं इसको, ये कार्बोकैटायन है, इस कार्बन से जुड़े हुए जो भी हाइड्रोजन होते हैं, मैंने अल्फा हाइड्रोजन की बातें नहीं की थी आपसे, तो यहाँ पे नाइन अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पे ये दो और ये तीन, पाँच अल्फा हाइड्रोजन है। जब भी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पूछे आप हाइपर कंजुगेशन को प्रायोरिटी देना। हाइपर कंजुगेशन होता कुछ भी नहीं, आई इफेक्ट ही है और कुछ भी नहीं है ज़्यादा, बट अल्फा हाइड्रोजन काउंट करके बताने होते हैं। जिसके पास ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होता है। ये प्लस आई पे ही होता है। बस ऐसा क्वेश्चन आएगा जहाँ प्लस आई और हाइपर कंजुगेशन दोनों में से एक सेलेक्ट करना होगा तो आप हाइपर कंजुगेशन आंसर दोगे। चलिए नीट के क्वेश्चन खत्म हुए, जेई के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। टाइम कितना हो गया होगा मुझे वीडियो बनाते हुए पता नहीं मुझे। और यहाँ पे जेई के क्वेश्चन कितने हैं, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पंद्रह। मैंने आज कितने क्वेश्चन करवाए पहले ये देखते हैं। मैं वन ज़ीरो वन से शुरू हुआ था आई थिंक, मैं यहाँ से शुरू हुआ था। चलिए वन ज़ीरो वन से, वन ज़ीरो वन से लेकर के मैंने क्वेश्चन करवाए हैं एक सौ दस, दस क्वेश्चन ये करवाए, उसके बाद में सोलह क्वेश्चन ये करवाए, तो दस और सोलह कितने हो गए, छब्बीस क्वेश्चन।
चलिए अपन और क्वेश्चन करते हैं आगे। बोलता है इनका क्या ऑर्डर बताना है, इंडक्टिव इफेक्ट का ऑर्डर बताना है, मतलब कि आई का order, inductive effect plus I या माइनस आई जो भी हो। तो आपको प्लस आई और माइनस आई का ऑर्डर मैंने आपको लिखा चुका हूँ मैं आपको। अरे ये तो प्लस आई दिखा रहा है ना, मिथाइल ग्रुप है, ये तो प्लस आई ऑर्डर दिखाता है, है ना। तो प्लस आई में क्या था, three degree, two degree, one degree. कितना आसान पूछ लिया इसने ए आई ट्रिपल ई दो हज़ार दो में। ये बोल रहा है बेसिक नेचर, ठीक है। अब यहाँ पे इसने ये दिया है मिथाइल वाला, आप बोलोगे वो टू वन थ्री वाला और क्वेश्चन आएगा, आंसर आएगा, बट ऐसा होगा नहीं यहाँ पे, ठीक है, ऐसा होगा नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक्वस मीडियम नहीं बोला है। जब एक्वस मीडियम नहीं बोला है तो ये तीनों के तीनों एमीन है। अब देखो इसमें लग रहा है कुछ भी नहीं, ये न्यूट्रल है, इसमें इसका एक प्लस आई लग रहा है, इसमें दो प्लस आई लग रहे हैं। तो बेसिक स्ट्रेंथ तो आपको पता है, पहले तो एलिफेटिक एरोमेटिक, एलिफेटिक एरोमेटिक बातें करते हैं, वो तो यहाँ लगेगा नहीं, तीनों के तीनों एलिफेटिक है। तब आप बात करेंगे basic strength is directly proportional to plus I और inversely proportional to minus I. यहाँ एक, एक भी ग्रुप नहीं है, या एक प्लस आई है या दो प्लस आई है, तो जितने ज़्यादा प्लस आई होंगे उतनी ज़्यादा बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी। ओके, अगला क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है एसिडिक स्ट्रेंथ, है ना, 2004 का क्वेश्चन है। अब देखो ये तो पहला वाला तो बेंजोइक एसिड है, सीधा सिंपल सा सी डबल ओ एच। अगला वाला क्या है, पैरा पे लगा है ग्रुप एन ओ टू। अगले वाले में क्या है, सॉरी इसमें पहले दूसरे वाले में ऑर्थो पे लगा था, अगले वाले में पैरा पे लगा है, अगले वाले में मेटा पे लगा है। तो मैंने जब तक बनाया था तब तक तो आपने आंसर निकाल ही दिया होगा, ये तो आसान था, था ना आसान भाई। सबसे पहले आप वो कंपेयर ऑर्डर लगाते हैं, वो आएगा नहीं उसमें, फिर आप बोलोगे माइनस आई प्लस आई, वो भी नहीं लगेगा, तो अब यहाँ लगेगा ये माइनस एम वाला सबसे आगे। माइनस एम किस किसमें लग रहा है, इसमें लग रहा है और इसमें लग रहा है, ऑर्थो और पैरा में लगता है। तो सबसे ज़्यादा ए वाला होगा, सॉरी बी वाला, बी वाले के बाद में सी वाला होगा, और ये आंसर आ जाएगा आपका। ओके, चलिए ये फिर से ये क्वेश्चन है 2004 का, ए आई ट्रिपल का, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस क्या होगा। अब ये देखिए ये एरोमेटिक एमीन है, ये इधर से देखोगे तो एरोमेटिक है, इधर से देखोगे तो एलिफेटिक है, तो एरोमेटिक प्लस एलिफेटिक का मिक्सर है। ये देखोगे तो ये एरोमेटिक है और साथ में इसमें प्लस आई लग रहा है। और ये इसको देखोगे, अब आप देखोगे इधर से देखोगे तो बोलोगे इधर से नहीं, किस कार्बन से जुड़ा है वो देखो, तो ये डायरेक्ट रिंग से नहीं जुड़ा है, तो ये एलिफेटिक है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कौन सा होगा, यही वाला होगा ना, एलिफेटिक वाला। आप बोलोगे ये भी तो एलिफेटिक था भैया, बट ये एलिफेटिक प्लस एरोमेटिक था, तो इसका ऑर्डर अगर पूछते ना तो सबसे ज़्यादा आता फोर वाला, फिर आता टू वाला, फिर आता थ्री वाला, फिर आता वन वाला। थ्री वाला क्यों आता, क्योंकि इसका प्लस आई लग रहा है। ओके, अगला बार, ये 2005 का है। न्यूक्लियोफिलिसिटी, न्यूक्लियोफिलिसिटी के लिए क्या करोगे, एच दोगे और इसका, इसको बना दोगे hydrogen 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 S C N और ये एच। अब यहाँ पे बेसिक, बेसिक पहले एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालोगे आप, ठीक है। तो एस सी एन तो इनऑर्गेनिक में आता है, ठीक है, और मतलब आप बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालोगे और जो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आएगा वही आपका एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आएगा। तो सबसे अच्छा बेस कौन सा होगा, एस, ये एस सी एन, उसके बाद में ये वाला आएगा दो नंबर, फिर ये, और ये आता है सी डबल ओ एच या फिर एस ओ थ्री एस, ये बेंजोइक एसिड या सल्फोनिक एसिड एक ही बात होती है, ठीक है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग तो ये वाला है, सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड है तो बुरा बेस यही हो जाएगा। जो बुरा बेस होगा वो सबसे बुरा न्यूक्लियोफाइल भी होगा। समझ गए ना आपको। पहले एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकालना था आपको, फिर उसका उल्टा करना था, जो उल्टा किया वही बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आया, और जो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा वही न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर होगा। और ये वही ऑर्डर है जो मैंने एक फिक्स आपको लिखा रखा है। सातवां question, among the following most basic compound. अब देखो एनिलीन क्या होता है, एन एच टू, और ये पीछे benzene ring, para nitro aniline N H two और पैरा पे नाइट्रो। आप जे के क्वेश्चन कर रहे हो, देखो बेंजाइल एमीन, बेंजाइल जब भी आता है ना सी एच टू वर्ड आता है। ये एसिटेनिलाइड, इसको तो छोड़िए आप, ये आपको एलिफेटिक मिला कि नहीं मिला? ये एरोमेटिक था, ये एरोमेटिक था, ये एरोमेटिक था, ये एलिफेटिक था। जो एलिफेटिक है वो सबसे अच्छा बेसिक होता है। बेसिक स्ट्रेंथ में तो आपको बहुत आसानी से आपके क्वेश्चन हो रहे हैं सारे। ये हैं रेडिकल की स्टेबिलिटी। रेडिकल की स्टेबिलिटी का ऑर्डर वही होता है जो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है। तो आपको यहाँ पे एक मिथाइल लिखा है, यहाँ, यहाँ दो बेंजीन लगी हुई हैं, तो बेंजीन की वजह से ये आपको पता है मैंने एक ऑर्डर लिखा था ए आर आई, पहले एरोमेटिसिटी देखते हैं, तो ये दोनों एरोमेटिक हैं, रेडिकल की स्टेबिलिटी वगैरह होता है ना, तो एरोमेटिक वाले ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो ये दोनों एरोमेटिक हैं, तो एरोमेटिक वालों को आगे रखना है और एलिफेटिक वालों को पीछे रखना है। फिर से ये न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर आ गया और कुछ भी नहीं है। ये बोल रहा है न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर बताओ, ए बी सी और ये डी है। ए क्या दिया, पी एच ओ एच मतलब फिनॉल दिया है, पी एच मतलब फिनाइल रिंग बेंजीन वाली। बी क्या दिया है, ए सी मतलब एसिटिक ग्रुप। ये अब जेई का क्वेश्चन है तो थोड़ी लैंग्वेज लैंग्वेज में खराबी करेगा ये, एच टू ओ, और ये क्या है C S three O H. अब इनकी अगर एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकाले तो सबसे अच्छा एसिडिक स्ट्रेंथ होगा ये वाला बी वाला, फिर होगा ए वाला, फिर होगा डी वाला, फिर होगा सी वाला। ये एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है किसका, एसिडिक का। और जो एसिडिक स्ट्रेंथ का उल्टा होता है वही आपका बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होता है, और जो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होता है वही आपका न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर होता है।
ओके, उसके बाद एसिडिक स्ट्रेंथ ही पूछा है यहाँ तो डायरेक्ट आपसे। ओके, एसिडिक स्ट्रेंथ यहाँ आप देखोगे ना, इन सबको सही से लिखेंगे पहले अपन, ठीक है। यहाँ पे डॉट है, इसका मतलब एक कार्बन है यहाँ पे, सी एच है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबको लिख के दिखा रहा हूँ क्योंकि इसने लिखा बहुत अजीब ढंग से कि कोई कंफ्यूज हो जाए। पहला है C S three C O O H, ठीक है, पहले वाले को मैंने लिखा। फिर दूसरे वाले को मिथाइल एम ई मतलब methyl, C S three O C S two C double O H, ठीक है। अगला वाला, अगला वाला है C C double O H और उसके ऊपर में तीन फ्लोरीन लगे हुए हैं ऐसे, ठीक है। अगला वाला क्या है, C H C double O H और उसके ऊपर में तीन दो मिथाइल लगे हुए हैं, सी एच थ्री और सी एच थ्री। अब देखो, अब आपको समझ में आ जाएगा कि ये स्ट्रक्चर सब में कॉमन है। अब यहाँ पे कौन सा ग्रुप है उसकी बात करेंगे अब। यहाँ डिस्टेंस देखेंगे, पहले ये O C S three group है, ये माइनस आई लगाता है। यहाँ तीन फ्लोरीन है, माइनस आई लगाते हैं। यहाँ दो प्लस सी एस थ्री है, ये प्लस आई ऑर्डर लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे रेजोनेंस की या प्लस एम माइनस एम की बात ही नहीं होगी क्योंकि वो तब होता है जब रेजोनेंस होता है, इसलिए उसको अवॉइड करो सीधा, ठीक है, उसको अवॉइड कर दिया। उसके बाद में आप देखेंगे डिस्टेंस, तो सब में डिस्टेंस बराबर है। उसके बाद नंबर देखेंगे, इसमें तीन तीन ग्रुप लगे हुए हैं, तो जिसमें ज़्यादा ग्रुप लगे हैं वो ज़्यादा माइनस आई दिखाएगा। तो सी तीन नंबर वाला यानी कि सी वाला सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया। उसके बाद में ये आप बोलोगे अब इसमें ज़्यादा ग्रुप है तो ये ज़्यादा एसिड होगा, नहीं, ये सबसे कम होगा फोर्थ वाला। क्यों? क्योंकि ये प्लस आई लगा रहा है। तो एसिडिक स्ट्रेंथ आपकी क्या होती है, एसिडिक स्ट्रेंथ माइनस आई के प्रोपोर्शनल और प्लस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। तो प्लस आई वाले, प्लस आई वाले को सबसे पहले पीछे पटक दो, डी वाले को तो सबसे पहले पीछे पटक दो। अगला क्वेश्चन, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस। अब इसमें देखोगे ना अगर आप, यह है ट्राई मिथाइल एमीन, यह है डाई मिथाइल एमीन, यह मिथाइल एमीन और ये है एनिलिन। इसको एनिलिन को तो हटाई दो, क्यों? क्योंकि एनिलिन तो एरोमेटिक है, एरोमेटिक वाले तो कम बेसिक होते हैं और यहाँ स्ट्रॉन्गेस्ट पूछा है और एक्वस मीडियम में पूछा है। और ये क्या है, इथाइल है, इथाइल ग्रुप है। इथाइल ग्रुप जब एक्वस मीडियम में क्या होता है तब क्या होता है, two three one, two degree वाला जो होता है ना वो सबसे स्ट्रांग होता है। तो टू डिग्री मतलब टू मतलब डाई। आसान क्वेश्चन है कि नहीं, एनसीईआरटी में दिया और कितनी बार आ चुका है देखो आपने सामने ही।
अब बोलता है बेंजीन रिंग है, ये बेंजीन रिंग है, इसके ऊपर मैं नाइट्रो लगा दिया, ये नाइट्रो लगा दिया, कहाँ पे भी लगाओ आपको कोई मतलब नहीं, बेंजीन में तो सब पोजीशन एक जैसी होती है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे ना तो ये माइनस एम ग्रुप है, है माइनस एम ग्रुप, और माइनस एम ग्रुप वाले होते हैं। अब ये सार अपन ने जब आप जी ओ सी टू के वीडियो देखोगे ना तब आपको लगेगा कि ये डीएक्टिवेटर होते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताना है अपने को, ठीक है। तो इसको पहले आप सही से लिखना पड़ेगा। इनका दिक्कत यही होता है कि अगर आप इसको सही से लिख देते हो ना तो आपके आंसर्स सारे सही होते हैं। तो पहले इसको सही से लिखते हैं। इसमें तीन कार्बेनाइन है और इसके ऊपर में तीन सी एच थ्री लगे हुए हैं ऐसे, C H three, C H three और सी एच थ्री। उसके बाद में अगला है एक ये कार्बेनाइन है और उसके ऊपर में तीन क्लोरीन लगे हुए हैं, क्लोरीन, क्लोरीन, क्लोरीन और क्लोरीन। उसके ऊपर में अगले वाले में सी एच नेगेटिव है और दो सी एच थ्री लगे हुए हैं। जैसा लगा हुआ ना उसको सही से मैं लिख रहा हूँ। और उसके बाद में एक है सी सिक्स एच फाइव और सी एच टू नेगेटिव। ये तीनों एलिफेटिक हैं और ये एरोमेटिक है। तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे ये मतलब एक एक्सेप्शन टाइप का क्वेश्चन था जो जेई में आया था। आपको पता हो मैंने ऐसा लगा ए आर आई पहले एरोमेटिक को ज़्यादा स्टेबल करते हैं, तो एरोमेटिक तो ये अकेला था, तो इसको ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए था बेंजीन वाले को, तो आंसर तो ये आ जाता फिर, बट ऐसा नहीं होता है। इसका एक एक्सेप्शन है ये सी सी एल वाला। क्लोरीन इतने सारे हैं, इतने सारे क्वेश्चन हैं, इतने सारे क्लोरीन लगे हुए हैं। अब इनमें तो आप दो, दोनों को देख ही लोगे कि इसमें प्लस आई ज़्यादा लग रहा है और इसमें प्लस आई कम लग रहा है, तो जिसमें प्लस आई ज़्यादा लग रहा है वो कम स्टेबल होगा, तो ठीक है। तो आप यहाँ से इसको पकड़ सकते हो वैसे। तो आप क्या बोलोगे कि इसमें प्लस आई ज़्यादा लग रहा है तो ये कम स्टेबल होगा और ये ज़्यादा स्टेबल होगा, तो ये ऑर्डर आ जाएगा ये वाला। वैसे आप आंसर कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। Question number fourteen, R S and R O, इसका मतलब क्या होता है? आर एस का मतलब है एल्कोहल, थायो एल्कोहल, और आर ओ का मतलब है एल्कोहल। तो मैंने आपको पहले ही बताया है, इसमें से अगर आपको एल्कोहल मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ पूछेगा तो ये ऑर्डर होगा, एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछेगा तो ये पूछ होगा।
ठीक है, बट न्यूक्लियोफिलिसिटी अपन इतने अच्छे से अभी तक पढ़े नहीं थे, इसलिए इस क्वेश्चन को अभी छोड़ते हैं। बोलता है एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछ रहा है। पहला है फिनॉल, ये फिनॉल बन गया। अब पैराक्रिसोल, पैराक्रिसोल, अब क्रिसोल क्या होता है एनसीईआरटी में आप जाके देखोगे तो जब सी एस थ्री स्ट्रक्चर पे लगा होता है तो उसे क्रिसोल बोलते हैं। अगला है नाइट्रो, मेटा नाइट्रोफिनॉल, मेटा नाइट्रोफिनॉल। अगला है पैरानाइट्रोफिनॉल। तो इसमें माइनस आई लग रहा है, इसमें माइनस एम लग रहा है, तो माइनस एम वाला डी वाला सबसे आगे आएगा। आसान था ये क्वेश्चन तो, बड़ी बहुत बार अपन कर भी चुके हैं इसको कि माइनस एम वाले को एसिडिक स्ट्रेंथ में इसको आगे रखना। बोलता नॉन एरोमेटिक, इसको देखो ये क्या था, फ्यूरान था, फ्यूरान, सॉरी फ्यूरान नहीं थायोफिन था, ये थायोफिन था। और इसको मैंने बोला था एनसीईआरटी में दिया, डायरेक्ट याद रखो एरोमेटिक है। ये भी अपन, ये था एंथ्रासिन, ये भी एरोमेटिक था, अपन चेक कर चुके थे, इसको भी अपन चेक कर चुके थे, क्वेश्चन सारे चेक कर चुके थे अपन लोग। इसको देखोगे ना पाई सिग्मा नेगेटिव रेजोनेंस है और साथ में ये छः इलेक्ट्रॉन है इसमें, तो ये भी एरोमेटिक है। अब सबको चेक कर सकते हो, तीनों एरोमेटिक हैं, बट ये वाला इसमें देखो, इसमें साइक्लिक रेजोनेंस ही नहीं है। जब साइक्लिक रेजोनेंस नहीं होगा तो ये नॉन एरोमेटिक होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सत्रह आपने से पूछा है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन। तो पहले अपन सबसे पहले देखेंगे तो यहाँ पे इसका लग रहा है प्लस आई, ये पाई सिग्मा पॉजिटिव, ये रेजोनेंस है, और ये है आपका एरोमेटिक। तो ए आर आई, पहले एरोमेटिसिटी देखते हैं, फिर रेजोनेंस देखते हैं और फिर इंडक्टिव इफेक्ट देखते हैं। तो पहले थर्ड वाला सबसे ज़्यादा होगा, फिर रेजोनेंस और फिर ये। ओके, मुझे कुछ चीज़ें आपको इस ये लेक्चर खत्म होते कुछ चीज़ें डिस्कस करनी है, मैं अभी करूँगा आपके साथ में, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे बोला है mu not equals to zero, बड़ा अजीबो गरीब सा क्वेश्चन है और ये मैं आपको इनऑर्गेनिक में केमिकल बॉन्डिंग में करवा चुका हूँ, इसलिए यहाँ दोबारा नहीं करवा रहा। ठीक है, P K B value basic strength की उल्टी होती है पी के बी, और यहाँ आपसे पूछा है पी के बी की वैल्यू की लोएस्ट होगी, लोएस्ट, लोएस्ट पी के बी पूछा है, मतलब कि बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा पूछा है कि बेसिक स्ट्रेंथ किसकी ज़्यादा है, ऐसा आपने से क्वेश्चन पूछ रहा है, और वो भी एक्वस सॉल्यूशन में। अरे बाप रे, मज़ा आ गया। ये तो एनिलिन है, एरोमेटिक है, इसको तो हटाई दो। और मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप होता तब टू वन थ्री, ये आता आपका एसिडिक स्ट्रेंथ का, बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर। और यहाँ पे यही बताना है बेसिक सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा है। लो पी के बी मतलब स्मॉलेस्ट पी के बी मतलब स्ट्रॉन्ग बेस, तो टू डिग्री वाला ये रहा। कितनी बार आ चुका है आप नीट में देखो आप, जेई में और नीट में। अगला बोलता है लीस्ट रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड। तो सीधी सी बात है, कौन से में रेजोनेंस नहीं है। यहाँ देखो इसमें पाई, सिग्मा और lone pair, resonance pi, sigma और लोन पेयर, और पाई सिग्मा, तीन रेजोनेंस है यहाँ पे। इसमें भी तीन रेजोनेंस है, पाई सिग्मा पाई, फिर पाई सिग्मा पाई, चार रेजोनेंस इसमें, और इसमें तीन रेजोनेंस है। जबकि इसमें देखोगे ना तो पाई सिग्मा और पाई, और इधर से पाई सिग्मा और पाई, दो रेजोनेंस है। तो जिसमें कम रेजोनेंस होगा वो लीस्ट स्टेबल होगा। अगला क्वेश्चन है अपने को, the increasing order of basic strength. अब देखो ये आपकी क्या स्ट्रक्चर हो गई है, मतलब अपने को बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताना है, ठीक है। ये ग्वानिडीन जैसी स्ट्रक्चर बन रही है, तो तीन नंबर वाला सबसे आगे रहेगा, ये और ये नहीं हो सकता। और ये हो गया आपका यहाँ पे एन एच, ये टू डी, मतलब इधर से इसका प्लस आई लग रहा है, इस तरह से भी प्लस आई लग रहा है, जबकि इसमें और इसमें माइनस आई लग रहा है, तो चार नंबर वाला तीन नंबर के बाद ज़्यादा एसिडिक होगा, बेसिक होगा। ये आ जाएगा आपका ऑर्डर, मतलब इनमें माइनस आई लग रहा है दोनों में और इसमें प्लस आई लग रहा है, और बेसिक स्ट्रेंथ प्लस आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और माइनस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अब मैं आपको कुछ चीज़ें लिखवा रहा हूँ, मैं आपको ध्यान से देखना। जब भी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखते हैं ना, तो सबसे पहले देखेंगे, सबसे पहले किस ऑर्डर में देखेंगे अपन बता दूँ मैं आपको। पहले देखेंगे एरोमेटिक, अगर एरोमेटिसिटी देखेंगे पहले, अगर एरोमेटिक है और दूसरा एलिफेटिक है तो एलिफेटिक वाला इस ऑर्डर में ही देखते हैं, ठीक है। एरोमेटिसिटी पहले देखेंगे, जो एरोमेटिक होगा वो ज़्यादा होगा, फिर एलिफेटिक, और एंटी एरोमेटिक है वो सबसे पीछे। ये कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी में सबसे काम पहले यही देखते हैं, ठीक है। ए आर आई मैं बार बार बोलता था ना, ए आर आई। तो पहले एरोमेटिसिटी देखी, एरोमेटिसिटी में भी अपन ने ये देखा ऑर्डर, फिर रेजोनेंस देखते हैं, ए एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस और फिर आई इफेक्ट। आई इफेक्ट में आई इफेक्ट जब भी देखना होता है ना, अब रेजोनेंस देख रहे हैं ना, अगर आप मान लो रेजोनेंस, तो अगर रेजोनेंस है ना तो वहाँ पे प्लस एम और माइनस एम की बातें हो जाएगी, ठीक है, मतलब वही वाला ऑर्डर आएगा, लंबा वाला, प्लस एम फिर प्लस आई फिर न्यूट्रल फिर माइनस आई फिर माइनस एम, वो माइनस एच भी आता है इसमें, मैंने लिखा नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आई आएगा ना, तब आई में आप इस, इस, इस हिसाब से काम करोगे, डिस्टेंस नंबर और पावर में, इस हिसाब से अपने को क्वेश्चन करने होते हैं। बट कभी भी तीनों पॉइंट एक साथ लगते नहीं, इसलिए मैंने आपको कभी लिखाया नहीं और साथ में करवाया नहीं है, ठीक है। और एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ का तो आज मैंने आपको ऊपर एक वो चार्ट बना करके शुरुआत में आते ही बता दिया था, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी, ये अपना चैप्टर खत्म होता है। कल अपन कुछ क्वेश्चन और कर लेंगे और फिर अपन आगे बढ़ेंगे।